नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपको लोकल Mobile Engineer पर। Audio codec ic क्या है? मोबाइल में Audio ic यानी कि पीए आईसी लगा रहने के बावजूद codec ic क्यों लगा रहता है? और क्या हर एक फोन में codec ic रहता है? अगर रहता है तो क्या पावर आईसी के अंदर भी होता है? क्या codec ic का काम एनालॉग और डिजिटल सिग्नल को मतलब डिकोडिंग और कोडिंग का काम होता है? यार समझ नहीं आ रहा है codec ic का काम असल में क्या होता है। पूरा यूट्यूब पे देख लिया, कहीं पर नहीं मिल रहा। दोस्तों चिंता करने की कोई बात नहीं है, आज आपको सभी सवालों का जवाब इस वीडियो में मिलने वाला है। एक इंस्टीट्यूट जैसा समझाऊंगा, जितना बेहतर हो सके उतना बेहतर तरीके से। दोस्तों मैंने पिछले Audio Section के पार्ट वन और पार्ट टू में से आप लोगों को बताते आ रहा हूँ कि codec ic के बारे में पूरा जानकारी दूंगा। दोस्तों फाइनली आज इस वीडियो में आप लोगों को codec ic के बारे में ए से जेड तक पूरा जानकारी मिलेगी। दोस्तों audio ic की पार्ट वन और पार्ट टू वीडियो में आपको audio ic के बारे में पूरा जानकारी दिया गया है, लेकिन आप लोगों को एक और चीज के बारे में जानना, समझना और देखना बाकी है, वो है audio K318 ic की डाटा शीट। देखिए दोस्तों, डाटा शीट में जितने सारे जानकारी रहता है उतना सारा जानकारी Schematic Diagram में कभी भी नहीं रहता। और हर एक मोबाइल बनाने वाला कंपनी हर पार्टिकुलर आईसी की डाटा शीट की सहायता से, यानी कि उसी डाटा शीट पढ़ के समझकर प्रिंटेड सर्किट बोर्ड बनाता है और उसमें मॉडिफिकेशन करता है। दोस्तों आईसी एक अलग कंपनी बनाता है और मोबाइल एक अलग कंपनी बनाता है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। Friends, if you want to support me, then you can take membership by clicking this join button because I need your support very much. Thank you. तो दोस्तों codec ic को समझाने के लिए मैं यहाँ पर Redmi k20 का Schematic Diagram आपको दिखाने वाला हूँ, क्योंकि Redmi k20 में codec ic का यूज किया गया है। देखिए दोस्तों, Redmi के साथ साथ Realme, Oppo, Vivo और ज़्यादातर Samsung phone में codec ic का इस्तेमाल देखने को मिलता है। देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पर आप लोगों को बताऊंगा कि codec ic का काम क्या होता है। तो इसके लिए मुझे आपको यहाँ पर दिखाना होगा कि codec ic कैसा दिखता है और कहाँ पर लगा रहता है Redmi k20 phone में। तो यहाँ पर देखिए, आप देख सकते हो Redmi k20 full schematic diagram। तो दोस्तों मैं यहाँ पर इस फाइंड बटन में सर्च करूंगा, तो मैं यहाँ पर सर्च करूंगा कोडेक। देखिए दोस्तों, किसी किसी फोन में हो सकता है सी डी सी लिखा रहेगा या किसी फोन में कोडेक लिखा रहेगा। दोस्तों इसको पता करने के लिए मैं यहाँ पर देखिए लिखूंगा कोडेक। अगर आप मैनुअली सर्च करना चाहोगे, यानी कि मैनुअली देख रहे हो Schematic Diagram में कि codec ic कहाँ पर है, तो आपको प्रॉपर पता नहीं चल पाएगा, और अगर पता चल भी जाएगा तो आपको बहुत टाइम लगेगा। तो इसके लिए आपको उसका शॉर्ट फॉर्म या उसका नाम जानना होगा और उसी नाम से आपको सर्च करके यानी कि फाइंड करके देखना होगा। देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर codec ic जैसे ही सर्च किया, यानी जैसे ही लिखा, वैसे ही ऑटोमेटिकली यहाँ पर देखिए वन ऑफ वन आया, यानी कि इस पूरी Schematic Diagram में एक ही बार इस कोडेक का नाम लिखा गया है। तो मैं यहाँ पर कैसे पता करता हूँ, आइए देखते हैं। तो मैं यहाँ पर नेक्स्ट करता हूँ। जैसे ही नेक्स्ट करूँगा, देखिए दोस्तों नेक्स्ट करने से ये आगे नहीं गया क्योंकि इसमें एक ही बार लिखा है। तो मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए यहाँ पर कोडेक लिखा है, तो मैं बैक करता हूँ। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों कोडेक लिखा है और ये कोडेक लाइन है, यानी कि ये लाइन जो है दोस्तों ब्रिज एल फिफ्टीन है, वन पॉइंट एट वोल्टेज का लाइन है और इस लाइन के थ्रू Codec ic में वन पॉइंट एट वोल्ट जाता है। दोस्तों इसमें कोडेक क्यों लिखा गया है? देखिए इसमें लिखा गया है इसीलिए क्योंकि ये लाइन जो है ना, ये सिर्फ Codec ic के लिए ही ये वोल्टेज बना है पावर आईसी से, जो कि Codec ic में यूज होता है। तो हम देखते हैं कि ये वोल्टेज किस आईसी से बन रहा है। देखिए दोस्तों मैं एक चीज़ और आपको बता दूं, Redmi K20 में दो पावर आईसी का इस्तेमाल किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो पावर आईसी का नंबर P M seven one five zero. तो दोस्तों यहाँ पर हम पावर आईसी के बारे में नहीं समझेंगे, हम सिर्फ यहाँ पर Codec ic के बारे में समझेंगे। और हो सके तो मैं आप लोगों को Redmi K20 का Audio Section के बारे में भी बता दूंगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने देखा कोडेक, तो हमने कोडेक देख लिया। तो यहाँ पर मैं इसको सर्च करूंगा क्योंकि अब हमें Codec ic को देखना है। तो Codec ic को देखने के लिए यहाँ पर ये जो वोल्टेज है, अगर ये वोल्टेज Codec ic में जाता है तो हमें इस नाम को सर्च करने पर Codec ic मिल जाएगा। तो कॉपी करेंगे, फिर यहाँ पर पेस्ट करेंगे। देखिए दोस्तों जैसे ही हमने सर्च किया और आप यहाँ पर देख सकते हो टू ऑफ टू, यानी कि इस Schematic Diagram में दो बार ही ये लाइन आया है, यानी कि ये ब्रिज एल फिफ्टीन है वन पॉइंट एट वोल्ट लिखा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये एक आईसी है। देखिए दोस्तों ये कोई पीएम आईसी नहीं है, ये Codec ic है। तो कैसे पता करते हैं, देखिए यहाँ पर नीचे साइड में इसका लिखा हुआ है W C D nine three seven five. दोस्तों देखिए Codec ic जो है ये क्वालकॉम चिपसेट में देखने को मिलता है और ये Codec ic का नंबर होता है W C D nine three seven five और Codec ic का फर्स्ट स्टार्टिंग होता है डब्ल्यू सी डी। तो दोस्तों यहाँ पर हमने देखा, तो हम यहाँ पर एक और चीज़ देखते हैं। यहाँ पर हम Codec ic का लोकेशन देखते हैं कि मदरबोर्ड में किस जगह पर Codec ic देखने को मिलता है, इसका लोकेशन क्या होता है, कैसे हम पहचान सकते हैं कि ये Codec ic है। तो मैं यहाँ पर इसको कॉपी करूंगा और कॉपी करके सर्च करूंगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों जैसे ही मैंने सर्च किया वैसे ही यहाँ पर मदरबोर्ड व्यू पे आ गया। यहाँ पर देखिए ऑरेंज कलर जो बना हुआ है ये हमारा Codec ic है और ये किस सेक्शन में है, देखिए यहाँ पर हमारा यूएफएस है और ये हमारा, अ, सीपीयू है। तो दोस्तों सीपीयू के सेक्शन यानी कि सीपीयू के पास ही Codec ic देखने को मिलता है। और किसी किसी फोन में हो सकता है कि Audio Section जो है, Audio Section और Codec section एक अलग सेक्शन बना के दोनों आईसी लगाया जाता है। तो आप ध्यान देना Codec ic जो है ये सीपीयू के पास ज़्यादातर देखने को मिलता है क्योंकि सीपीयू के साथ इसका जो कम्युनिकेशन है वो बहुत ही अच्छे से होने के लिए Codec ic को सीपीयू के सामने लगाया जाता है।
तो दोस्तों यहाँ पर हम नेक्स्ट करेंगे और नेक्स्ट करके Codec ic को समझेंगे। यहाँ पर Codec ic है और आप देख सकते हो कि Codec ic में कितना सारा बॉल है और कितना सारा बॉल का फंक्शन है और लाइन है। तो हम एक एक करके समझेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पर किसी भी आईसी को वोल्टेज की ज़रूरत होता है चलने के लिए, नेगेटिव और पॉजिटिव का। तो आप यहाँ पर देख सकते हो इस आईसी में, Codec ic में चार वोल्टेज इनपुट होता है। बीरेज एल फिफ्टीन है वन पॉइंट एट वोल्ट, जो कि दोस्तों ये वोल्टेज सिर्फ Codec ic के लिए पावर आईसी बनाता है। और फिर देखिए बीरेज बी ओ बी वोल्टेज, दोस्तों बीरेज बी ओ बी वोल्टेज में आप लोगों को टू पॉइंट एट वोल्ट से लेकर थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट तक देखने को मिल सकता है। देखिए दोस्तों बीरेज बी ओ बी वोल्टेज जो है ये बहुत सारी जगह पर जाता है। देखिए हम यहाँ पर सर्च करके आप लोगों को दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हो टेन ऑफ ट्वेंटी, यानी कि हम जो अभी देख रहे हैं ये टेन नंबर नाम है, यानी कि स्कीमेटिक डायग्राम में इक्कीस बार ये नाम लिखा गया है, इतना बार इसमें यूज किया गया है बीरेज बी ओ बी वोल्टेज को। तो फिर हम देखते हैं, देखिए बीरेज एल टेन है वन पॉइंट एट वोल्ट। दोस्तों ये भी वोल्टेज बहुत सारी जगहों पर जाता है। आप देखिए यहाँ पर मैं सर्च करके आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर बीरेज एल टेन है वन पॉइंट एट वोल्ट इस Codec ic में दो बार आता है और आप यहाँ पर देख सकते हो ट्वेंटी थ्री ऑफ ट्वेंटी एट, यानी कि टोटल ट्वेंटी एट बार स्कीमेटिक डायग्राम में है। तो यहाँ पर हमने वोल्टेज की इनपुट देख लिया। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो वोल्टेज जो है वन पॉइंट एट वोल्ट तीन बार है और बीरेज बी ओ बी वोल्टेज जो है ये टू पॉइंट एट वोल्ट से थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट तक पहुंच सकता है। तो देखिए दोस्तों ये जो बीरेज बी ओ बी वोल्टेज है, ये बीरेज बी ओ बी वोल्टेज आईसी के चलते, यानी कि आईसी जब वर्क करेगा और उस वर्किंग के चलते उसमें जितना वोल्टेज की जरूरत होगी तब ये वोल्टेज टू पॉइंट एट वोल्ट से थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट तक वेरिएशन करता रहेगा। तो यहाँ पर हमने देख लिया वोल्टेज इनपुट और यहाँ पर आप देख सकते हो B D D P X, B D D T X, R X सब कुछ है यहाँ पर और ग्राउंड भी है दोस्तों। तो यहाँ पर हम एक और चीज देखेंगे, देखिए बी डी डी माइक बेस। दोस्तों माइक बेस जो होता है, इस माइक बेस के लिए बीरेज बी ओ बी वोल्टेज को दिया जाता है। और देखिए दोस्तों यहाँ पर aux out M, aux out P, तो इसमें एनसी है, कोई कनेक्शन नहीं है। और फिर यहाँ पर देखिए air out M, air out P, यह हमारा रिसीवर के लिए जाता है, जो एयर स्पीकर होता है। तो हम यहाँ पर कॉपी करके आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हो रिसीवर, और रिसीवर का दो टीपी पॉइंट है दोस्तों। इन टीपी पॉइंट से एयर स्पीकर कनेक्ट होता है, जिसको रिसीवर भी कहते हैं। लेकिन दोस्तों इस Codec ic से हमारे सब बोर्ड में जो स्पीकर लगा रहता है मेन स्पीकर, उसका काम नहीं होता है, उसके लिए अलग से Audio ic लगाया जाता है। और एयर स्पीकर के लिए यानी कि रिसीवर के लिए इस आईसी से, Codec ic से काम में लिया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो आप चार कोयल है, इन चारों कॉइल के थ्रू यहाँ पर एक बक वोल्टेज बनता है। क्योंकि दोस्तों आईसी जब चलेगा तब उसमें कुछ ना कुछ वोल्टेज ड्रॉप होगा। वोल्टेज ड्रॉप ना हो इसीलिए उस वोल्टेज को मेंटेन रखने के लिए एक बक वोल्टेज बनाया जाएगा और उस बक वोल्टेज से वोल्टेज को मेंटेन रखा जाएगा। और दोस्तों मैंने जब बताया था फ्लाइंग कैपेसिटर, तो ये फ्लाइंग बक कॉइल है। और देखिए दोस्तों यहाँ पर बक वोल्टेज बनता है, वो बन के यहाँ पर आउट होता है। तो देखिए यहाँ पर आउट क्यों होता है, यहाँ पर क्यों इसका जरूरत पड़ता है, ये भी आप देखने वाले हैं। देखिए P A B P O S और देखिए P A B N E G, यानी कि power amplifier voltage positive, power amplifier voltage negative. दोस्तों ये पावर एम्पलीफायर के लिए यहाँ पर दो वोल्टेज बूस्ट करके बनाया जाता है। तो ये कहाँ पर जाता है आइए देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आप देख सकते हो P A B N E G और P A B P O S, तो ये दोनों वोल्टेज इस Codec ic में इनपुट होता है। क्यों दोस्तों इनपुट होता है? देखिए इस Codec ic में हमारा जो ईयरफोन यानी कि हम ईयरफोन लगाते हैं या हेडफोन लगाते हैं, तो ईयरफोन हेडफोन इन सभी को चलाने के लिए इनमें जो स्पीकर रहता है उस स्पीकर को चलाने के लिए उस स्पीकर में फ्रीक्वेंसी बूस्ट करके दे के उसमें कुछ साउंड एक्टिविटी करवाने के लिए इस Codec ic के अंदर एक सेक्शन होता है PA section, power amplifier section. तो उस सेक्शन को चलाने के लिए यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव वोल्टेज को दिया जाता है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर कुछ और पिन है, ये ग्राउंड है और फिर हम यहाँ पर देखते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर Codec ic से तीन लाइन आउट हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो mic base three, mic voice two, mic base one. तो दोस्तों इन तीनों लाइन यानी कि ये तीनों माइक का लाइन है। तो माइक का लाइन मतलब एक हमारा सब बोर्ड में जो मेन माइक होता है उसके लिए, एक हमारा ईयरफोन में जो माइक होता है उसके लिए, और एक हमारा मदरबोर्ड में जो माइक लगता है उसके लिए। देखिए किसी किसी फ़ोन में मदरबोर्ड में इनबिल्ट माइक नहीं रहता और किसी फ़ोन में रहता है। तो यहाँ पर हम नेक्स्ट देखते हैं। देखिए दोस्तों Codec ic में एल डी ओ एच यानी कि हाई एल डी ओ का एक लाइन है और यहाँ पर आप देख सकते हो एक कैपेसिटर है दोस्तों। तो इस कैपेसिटर का काम होता है कि इसमें जो वोल्टेज आती है इसमें फिल्टर होता है, तो इसका काम होता है फिल्टर करने के लिए। तो आप यहाँ पर देखिए H P H L, H P H R, H P H R E F यानी कि रेफरेंस। तो दोस्तों H P H C D C L इसको हम सर्च करते हैं और देखते हैं कि ये कौन सा लाइन है और इसका क्या काम है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर H P H C D C L और यहाँ पर देखिए टू ऑफ टू है। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि ये कहाँ पर जाता है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर एक जैक है J six double zero two, तो इसमें आ रहा है, तो इसमें कौन सी पिन पर आ रहा है देखते हैं।
तो यहाँ पर देखिए ये लाइन यहाँ से होते हुए जा रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं देखने की कोशिश कर रहा हूँ, और यहाँ पर देखिए चार नंबर पिन पे आ रहा है। तो ये H P A C D C L है दोस्तों। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जैक क्या जैक है, ये कौन सी जैक है। मुझे लगता है ये ईयरफोन जैक है दोस्तों। तो यहाँ पर हम इसको सर्च करेंगे और यहाँ पर देखिए मैं नेक्स्ट किया और देखिए दोस्तों यहाँ पर ये ईयरफोन जैक है, ये हमारा मदर मेन मदरबोर्ड में ईयरफोन जैक लगा हुआ है। तो सेम उसी तरह H P H C D C R का काम होता है दोस्तों। तो ये H P H C D C R, H P C D C L, इसका क्या मतलब है? तो देखिए दोस्तों आर और एल यानी कि लेफ्ट और राइट। तो हमारा जो ईयरफोन है यानी कि हेडफोन है, तो उस हेडफोन में लेफ्ट और राइट स्पीकर को ये लाइन देता है कि लेफ्ट और राइट स्पीकर चलाता है। तो इनका काम यही होता है। तो हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं Codec ic में। और दोस्तों देखिए H P H C D C R E F यानी कि रेफरेंस। तो इसका काम होता है रेफरेंस लेना कि उसमें लाइन पहुंचा है कि नहीं, ये रेफरेंस लेना, तो इसका काम यही होता है। और फिर आता है हमारी Codec ic का मेन पार्ट। तो देखिए दोस्तों मेन पार्ट में आप देख सकते हो यहाँ पर S W R X clock, S W R T X, data one, data two और बहुत सारा लाइन है। तो यहाँ पर आप देखिए कुछ ऐसा सिंबल जहाँ पर है, यानी कि इस तरफ भी एरो है, इस तरफ भी एरो है। इसका मतलब है Codec ic से डाटा आउटपुट भी जा रहा है, यानी कि सीपीयू में जा रहा है, और ये लाइन जो है सीपीयू से कनेक्ट है दोस्तों। तो सीपीयू में जा रहा है और सीपीयू में से फिर आ रहा है। तो दोस्तों ये इसका फंक्शन क्या होता है इन सभी का, देखिए यहाँ पर जो लाइन है इन सभी का काम होता है प्रोटोकॉल यानी कि डाटा ट्रांसफर रिसीवर करना। दोस्तों Codec ic का काम होता है कोडिंग और डिकोडिंग करना। देखिए यहाँ पर कोडिंग और डिकोडिंग क्यों, देखिए दोस्तों हमारा जो माइक चलता है उस माइक में एनालॉग सिग्नल आता है। तो एनालॉग सिग्नल कुछ ऐसा होता है, आप स्क्रीन में देख सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में कन्वर्ट करके ये Codec ic CPU को भेजता है और सीपीयू उस डिजिटल सिग्नल में उसमें जो इन्फॉर्मेशन पाता है उस इन्फॉर्मेशन के थ्रू अगर कॉल पे बात हो रहा है तो माइक में क्या कहा जा रहा है सीपीयू प्रोसेस करके जो फोन में बात हो रहा है, जिससे बात हो रहा है, उसको सुनाई देता है। तो दोस्तों इसका काम यही होता है डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर और एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर। ऐसा क्यों? देखिए यहाँ पर सीपीयू में से जो प्रोसेस होता है, यानी कि तो मोबाइल में उस फंक्शन के चलते, यानी कि आप किसी को कॉल कर रहे हो तो कॉल करने के बाद सीपीयू से उस कॉल में जो भी कुछ कहा जाएगा, यानी कि जो ऑडियो एक्टिविटी होगा उस ऑडियो एक्टिविटी को सीपीयू प्रोसेस करके एक डिजिटल सिग्नल बनाएगा। डिजिटल सिग्नल देखिए दोस्तों लॉजिक हाई और लॉजिक लो की कंडीशन में काम करता है। तो देखिए दोस्तों डिजिटल सिग्नल बाइनरी कोड में काम करता है zero one zero one zero one. तो कब तक जीरो वन वन चलेगा और कब तक जीरो जीरो चलेगा ये सीपीयू में तय किया रहता है। देखिए दोस्तों सीपीयू को एक मास्टर भी कहा जाता है क्योंकि सीपीयू में एक कोडिंग किया जाता है, यानी कि सॉफ्टवेयर जो होता है इसमें एक कोडिंग किया जाता है। तो उस कोडिंग में लिखा जाता है कि कब तक जीरो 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 चलना चाहिए, कब तक वन वन, यानी कि कब तक लॉजिक हाई होना चाहिए और कब तक लॉजिक लो होना चाहिए। तो दोस्तों उसी तरह ये काम करता है। तो सीपीयू प्रोसेस करके उस सिग्नल को हमारा Codec ic में भेजता है डिजिटल सिग्नल कन्वर्ट करके। तो उस डिजिटल सिग्नल को हमारा जो Codec ic है वो प्रोसेस करके एनालॉग कन्वर्ट कर देता है उस डिजिटल सिग्नल को, और एनालॉग कन्वर्ट करके हमारा जो ईयर स्पीकर होता है या जो भी बोलो रिसीवर होता है या हेडफोन में जो हेडफोन की स्पीकर होता है उन पे जो भी कुछ ऑडियो एक्टिविटी होता है मोबाइल पे वो सुनाई देता है। तो दोस्तों देखिए, डिजिटल में डायरेक्ट अगर स्पीकर में भेज देगा डिजिटल सिग्नल तो डिजिटल सिग्नल से हमारा स्पीकर काम नहीं करेगा, इसीलिए स्पीकर को चलाने के लिए एनालॉग सिग्नल का ज़रूरत होता है। तो जितना सारा ऑडियो एक्टिविटी डिवाइस है उनमें एनालॉग सिग्नल का काम होता है और यूज़ होता है। दोस्तों एनालॉग सिग्नल से ही कोई भी साउंड जनरेट होता है, यानी कि जो भी बात किया जाएगा, जो भी कम्युनिकेशन होगा वो सुनाई देता है। तो Codec ic का काम होता है डिकोडिंग और कोडिंग करना, और इसका मेन रोल यही होता है कि ईयरफोन में जो माइक है उसमें क्या कहा जा रहा है उसको प्रोसेस करके उसमें जो एनालॉग सिग्नल आएगा उस एनालॉग सिग्नल को कन्वर्ट करके डिजिटल करके सीपीयू को भेजेगा और सीपीयू प्रोसेस करके आगे भेजेगा। तो Codec ic का काम यही होता है। और पावर आईसी का अंदर 4G phone में कोडेक का सेक्शन रहता है तो उनमें भी सेम ही काम रहता है, लेकिन 5G phone में एक फ्लैगशिप मॉडल है, इसीलिए उसमें क्या है कि Codec ic को अलग से बना दिया गया है ताकि कोई भी प्रॉब्लम ज़्यादा ना हो और फ़ोन लॉन्ग टाइम अच्छे चले। तो दोस्तों इनका काम यही होता है। तो इनमें देखिए जो सिग्नल है यहाँ पर टीपी पॉइंट भी आपको देखने को मिलेगा और आप यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारा आर एक्स टी एक्स का लाइन है दोस्तों। तो इनका काम सीपीयू से कम्युनिकेट करना, और यहाँ पर जो इनपुट हो रहा है Codec ic में, यहाँ पर इनपुट होने का मतलब कि सीपीयू से ये सिर्फ इनपुट होगा, Codec ic में ये रिटर्न नहीं जाएगा। और इनपुट आउटपुट इन दोनों लाइन में, यानी कि इन चारों लाइन में होगा, data one, data two, data one, data two इनमें होगा। तो इनका यही काम है। और आप इनको टीपी पॉइंट से आप इसका जीआर रीडिंग ले सकते हो दोस्तों कि ओके है कि नहीं। तो आप जीआर रीडिंग लेने के लिए आपको हो सकता है कि Codec ic उठा के देखना पड़े, क्योंकि क्या होता है कि सीपीयू अगर उठाओगे, सीपीयू को रिवॉल्व करोगे तो बहुत झंझट का काम होता है, बहुत लॉन्ग टाइम लगता है। तो इसके लिए आपको डायरेक्ट Codec ic को उठा के और आपको देखना है। अगर आपका फ़ोन में हेडफोन काम नहीं कर रहा है, माइक काम नहीं कर रहा है, या स्पीकर काम नहीं कर रहा है, या कुछ और एरर आ रहा है कोई ऑडियो एक्टिविटी करने पर, यानी कि आपने हेडफोन लगाया, हेडफोन जैक में ईयरफोन लगाया तो उसमें आप जब ऑडियो चला रहे हो तो उसमें कुछ एरर आ रहा है, यानी कि एरर लिखा आ रहा है। तो इसमें क्या होगा कि यहाँ पर जो लाइन है आर एक्स टी एक्स, इनको चेक करने के लिए आपको Codec ic निकाल के देखना पड़ सकता है। पहले सभी वोल्टेज को चेक कर लेना और फिर इन लाइन को देखना, क्योंकि ये प्रोटोकॉल लाइन है दोस्तों, इनको देखना कि इनमें जी आर ओके है कि नहीं। अगर सीपीयू से जी आर ओके मिलता है तो आपका Codec ic प्रॉब्लम है, Codec ic को रिप्लेस कर देना। अगर मान लो कि यहाँ पर जी आर रीडिंग नहीं आ रहा है Codec ic को निकालने के बाद भी, तो आपका सीपीयू और ड्राई हो गया होगा, तो सीपीयू को उठा के रिवॉल्व करके फिर लगा देने से काम हो जाएगा, ओके हो जाएगा मोबाइल। तो दोस्तों यहाँ पर आप और एक चीज़ देख सकते हो कि यहाँ पर जो है ये सीपीयू से कनेक्ट होता है, सीपीयू से कम्युनिकेशन होता है, इनका काम यही होता है डिजिटल सिग्नल को देना। और तो देखिए दोस्तों इनका काम सिर्फ सीपीयू में डिजिटल सिग्नल इनपुट और आउटपुट के लिए होता है, इनका एनालॉग में कोई काम नहीं होता है। एनालॉग में जो काम होता है दोस्तों, एनालॉग में ये सभी काम होता है। देखिए यहाँ पर CDC main P, CDC main M, handset mic P, handset mic M. तो यहाँ पर जितना सारा लाइन है दोस्तों, यहाँ पर सभी के सभी लाइन हमारा माइक का लाइन है, ये सब माइक के लिए है दोस्तों। माइक में जो एनालॉग सिग्नल आएगा, यानी कि आप कोई भी कॉल लगा रहे हो या आप कोई भी रिकॉर्डिंग कर रहे हो, तो उस रिकॉर्डिंग में जो सिग्नल आएगा वो एनालॉग सिग्नल आएगा। एनालॉग सिग्नल को Codec ic उसको डिकोड करके डिजिटल में कन्वर्ट कर देगा और डिजिटल में कन्वर्ट करके फिर यहाँ से देखिए, यहाँ से फिर सीपीयू को ये देगा और सीपीयू प्रोसेस करके फिर Codec ic को दे देगा। अगर उसमें कॉल के दौरान फोन में कुछ बात हो रहा है माइक के थ्रू, तो इसमें क्या होगा कि Codec ic को देगा सिग्नल और Codec ic प्रोसेस करके रिसीवर या स्पीकर या हेडफोन की स्पीकर में साउंड एक्टिविटी कराएगा, क्योंकि Codec ic में एक पावर एम्पलीफायर आईसी का सेक्शन है दोस्तों। और यहाँ पर अगर मान लो रिकॉर्डिंग चलते, अगर रिकॉर्डिंग आप कर रहे हो और उस रिकॉर्डिंग को आप स्पीकर में चला रहे हो, यानी कि उसमें ईयरफोन कनेक्ट नहीं है, ब्लूटूथ भी कनेक्ट नहीं है, तो उसमें क्या होगा कि हमारा जो साउंड बोर्ड में मेन स्पीकर है उसमें ये एक सिग्नल चला जाएगा। तो दोस्तों उसमें सिग्नल का काम होगा कि जो हमारा Audio ic है, तो audio IC direct digital signal को लेगा और डिजिटल सिग्नल को लेके एनालॉग में कन्वर्ट करेगा। तो मैं दिखाऊंगा कि आपको Audio ic कैसा है, कैसा काम करता है, आप बने रहना वीडियो में। तो दोस्तों यहाँ पर सारा का सारा हमारा हैंडसेट में, यानी कि हमारा मदरबोर्ड में जो माइक है इनबिल्ड माइक, उसका है दो लाइन, और हमारा मेन साबबोर्ड का माइक का लाइन है, और हमारा हेडफोन या ईयरफोन की जो माइक रहता है उसका ये लाइन है। तो उनका यही काम होता है इन लाइनों का, इनमें एक एनालॉग सिग्नल आता है और Codec ic उसको कन्वर्ट करके डिजिटल में कर देता है और सीपीयू को भेज देता है। तो यहाँ पर देखिए आप दो और वोल्टेज है, वोल्टेज का लाइन है दोस्तों, इसमें कुछ वोल्टेज आता है दोस्तों। और यहाँ पर एक देखिए पॉइंट है W C D C nine three seven five reset N. दोस्तों ये जो रीसेट एन है, ये रीसेट एन इस Codec ic का एनेबल बोलो या कंट्रोलिंग बोलो एक लाइन होता है, ये नेगेटिव वोल्टेज आता है, यानी कि इसका हमेशा लॉजिक लो रहता है। अगर कुछ गड़बड़ होता है इस Codec ic में तो सीपीयू डायरेक्ट इसमें लॉजिक हाई कर देगा, लॉजिक हाई करके इस आईसी को डिसेबल कर देगा। तो इसका काम यही होता है रीसेट एन का। तो दोस्तों अब हम देखते हैं कि ये जो लाइन मैंने बताया आपको, ये लाइन कहाँ तक जाता है, क्या मैंने जैसा बताया वैसा ये काम करता है, आइए देखते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको कॉपी करूंगा। पहले हम देखेंगे सीपीयू से Codec ic कैसे कम्युनिकेशन कर रहा है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जैसे ही मैंने सर्च किया और यहाँ पर आप देख सकते हो सीपीयू के अंदर बहुत सारे जीपीआईओ का सेक्शन होता है। तो यहाँ पर आप देखिए S M seven one five zero ये क्वालकॉम बेस एक चिपसेट है दोस्तों। यहाँ पर हमारा W S W R T X data one और क्लॉक और data two, clock, reset N, ये सभी सभी का यहाँ पर से आउट होता है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर से ये आउट होता है, तो ये हमारा सीपीयू से Codec ic से कनेक्ट होता है और कम्युनिकेशन करता है। तो इनका काम होता है डिजिटल कम्युनिकेशन करना। तो दोस्तों इनका थ्रू, तो जैसा मैंने बताया कि Codec ic में एक एनालॉग सिग्नल आता है, उसको कन्वर्ट करके डिजिटल में करके सीपीयू को देता है और सीपीयू उसको प्रोसेस करके फिर Codec ic को देता है। अगर मोबाइल में कॉल के दौरान कुछ बात हो रहा है तो Codec ic को देगा, क्योंकि ईयरफोन में अगर बात हो रहा है तो ईयरफोन स्पीकर में सुनाने के लिए, और अगर मोबाइल पे बात हो रहा है तो ईयर स्पीकर में सुनाने के लिए। और यहाँ पर हम देखते हैं कि जो हमारा Codec ic में माइक का लाइन मैंने बताया, ये सही में कि माइक का लाइन है कि नहीं। तो यहाँ पर मैं एक को कॉपी करके आपको दिखाऊंगा। देखिए दोस्तों जैसे ही मैंने यहाँ पर सर्च किया वैसे ही हमारा बी टू बी कनेक्टर में ये आ गया। तो बी टू बी कनेक्टर से ये सब बोर्ड में कनेक्ट होता है। और यहाँ पर आप देखिए दोस्तों, यहाँ पर सब बोर्ड है, आप देख सकते हो ये हमारा सब बोर्ड है दोस्तों। सब बोर्ड का फ्रंट और बैक साइड है। यहाँ पर ये हमारा माइक है, तो इस माइक में ये लाइन आता है दोस्तों, आउटपुट माइनस आउटपुट प्लस। इस माइक में जो प्रोसेस होगा उस प्रोसेस से होके जो एनालॉग सिग्नल बनेगा वो सिग्नल यहाँ से होके Codec ic में जाता है। सेम उसी तरह इनका भी काम होता है। इनमें ये दोनों होता है हमारा मदरबोर्ड में जो सब बोर्ड होता है, सब बोर्ड का मेन माइक को चलाने के लिए, यानी कि माइक से एनालॉग सिग्नल को लेने के लिए, और ये दोनों लाइन हमारा होता है ईयरफोन या हेडफोन, तो उनसे ये डाटा लेने के लिए एनालॉग डाटा। और फिर यहाँ पे सी डी सी ऑक्स भी, ये हमारा मदरबोर्ड में जो इनबिल्ट माइक है उससे ये एनालॉग सिग्नल लेने के लिए। तो यहाँ से ये एक सिग्नल लेता है एनालॉग सिग्नल, और यहाँ से कन्वर्ट करके डिजिटल करके सीपीयू को भेजता है, और सीपीयू प्रोसेस करके अगर कॉल पे कुछ बात होता है तो Codec ic में देगा या स्पीकर को चलाने के लिए या हेडफोन के स्पीकर को चलाने के लिए। तो दोस्तों अब हम देखते हैं कि इस फोन में Audio ic कैसे काम करता है। तो हम यहाँ पर सर्च करेंगे, देखिए मैं यहाँ पर एस पी के सर्च करूंगा।
देखिए दोस्तों जैसे ही मैंने यहाँ पर एस पी के सर्च किया तो यहाँ पर देखिए हमारा आईसी आ गया। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो Audio ic का नंबर। तो दोस्तों ये जो Audio ic है ये एक लेटेस्ट Audio ic है, क्योंकि इस Audio ic में आप देख सकते हो यहाँ पर जो speaker I to C S D है, speaker I to C S C L और speaker I to S D O out, speaker I to S W S. तो यहाँ पर सारा का सारा एक प्रोटोकॉल है दोस्तों। यहाँ पर ये डिजिटल सिग्नल सीपीयू से हमारा Audio ic में आता है और Audio ic उस डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में कन्वर्ट कर देता है और बूस्ट कर देता है, और बूस्ट करके फिर हमारा स्पीकर में कुछ एक्टिविटी होता है। तो दोस्तों इस Audio ic में देखिए यहाँ पर तीन लाइन है, जो कि तीनों लाइन में हमारा बीपीएच पावर है और यहाँ पर bridge L ten A one point eight volt power line है दोस्तों। तो ये बीपीएच पावर जो है दोस्तों ये दोनों लाइन सेम ही है। और देखिए दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो वो वोल्टेज यहाँ पर फिल्टर होता है इन कैपेसिटर के थ्रू, और यहाँ पर ये A D S one, A D S two ये दोनों ग्राउंड है दोस्तों। और यहाँ पर देखिए दोस्तों बी एस पी और बी एस एन ये हमारा क्या है, यानी कि स्पीकर में जो साउंड एक्टिविटी होगा उस साउंड को सेंस करने के लिए कि असल में ये साउंड हुआ कि नहीं, कितना फ्रीक्वेंसी में साउंड हुआ, इसको सेंस करने के लिए इन दोनों लाइनों का यूज़ होता है। और ये दोनों लाइन सब बोर्ड में कनेक्ट होता है, मैं दिखाऊंगा आगे आपको। और स्पीकर आउट पी और स्पीकर आउट एन ये दोनों स्पीकर के लिए होता है दोस्तों। बी टू बी कनेक्टर में जाता है और बी टू बी कनेक्टर से फ्लेक्स पत्ता के थ्रू यहाँ पर हमारे सब बोर्ड कनेक्टर में टच हो जाता है और फिर स्पीकर टीपी पॉइंट में लग जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम इसको कॉपी करते हैं और कॉपी करके देखते हैं। तो देखिए दोस्तों ये हमारा बी टू बी कनेक्टर है और फिर हम नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारा स्पीकर सेक्शन है और स्पीकर का टीपी है दोस्तों। और सेम स्पीकर सेक्शन में 4.7 के रजिस्टर के थ्रू यहाँ पर इस लाइन में टच करवाया गया है, यानी कि जोड़ा गया है, क्योंकि इसमें सेंस करने के लिए। तो इसका काम यही होता है दोस्तों, सेंस करना कि स्पीकर में साउंड बना है कि नहीं और कितना फ्रीक्वेंसी में साउंड बना है, ये सेंस करने के लिए। और आप यहाँ पर देख सकते हो जो Audio ic है दोस्तों, इस Audio ic में बहुत सारा लाइन है, S D A, S C L data one, F S, B C K data zero, reset, I N T, इनका सारा का सारा काम होता है प्रोटोकॉल। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों I to C S D A है, यहाँ पर एरो बना हुआ है दोनों साइड। तो यहाँ पर ये सिग्नल आएगा फिर यहाँ से जाएगा, काम कर रहा है कि नहीं इसको पता करने के लिए सीपीयू इस सिग्नल को फिर से लेगा। तो दोस्तों हमने देख लिया ये सारा काम, और चलिए मैं इसको आप कॉपी करके मैं दिखाने की कोशिश करूंगा कि कहाँ से ये सीपीयू से आता है, ये सही में सीपीयू से आता है कि नहीं, मैं ऐसे ही बात कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ये सीपीयू है, ये हमारा सीपीयू है। और सीपीयू में से देखिए सीपीयू की पार्ट टू में से ये लाइन जो है सभी बनता है, जीपीआईओ सेक्शन से यहाँ पर ये लाइन आउट होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो speaker I to S D O out, speaker I to S D I N one, S D A, S C L और हमारा देख सकते हो स्पीकर I N T, ये सभी लाइन सी पी यू में से जाता है और सी पी यू में से कनेक्ट होता है। तो इनसे Audio ic के थ्रू कम्युनिकेशन होता है। और हमने जो बताया K318 ic, उसमें क्या होता है कि Codec ic में यानी कि पावर आईसी के अंदर इनबिल्ट Codec ic section होता है और Codec ic में डायरेक्ट हमारा सीपीयू से प्रोटोकॉल आता है, यानी कि सिग्नल आता है, डिजिटल सिग्नल, और Codec ic उसको एनालॉग करके यानी कि थोड़ा सा बूस्ट करके एनालॉग में कन्वर्ट करता है और करके हमारा जो, अ, Audio ic उसको देता है और Audio ic उसको बूस्ट करके एनालॉग सिग्नल बूस्ट कर देता है, जिससे स्पीकर में लाउड साउंड सुनाई देता है। लेकिन Redmi k20 यानी कि इस फोन में देखिए Audio ic में सब कुछ है। इस सिग्नल यानी कि ये डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में कन्वर्ट करना इस Audio ic का ही काम होता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको Codec ic के बारे में और इस Audio ic के बारे में पता चल गया होगा। तो चलिए आप एक बार देख लेते हैं डाटा शीट में। तो दोस्तों मैं जो डाटा शीट बताने वाला हूँ अभी, ये हमारा K318 ic की डाटा शीट बताने वाला हूँ। देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर K318 data sheet open कर लिया है और इसका नंबर आप देख सकते हो A W eight seven three one eight dot P D F. तो दोस्तों इसका फीचर्स यहाँ पर लिखा हुआ है, बहुत सारा फीचर्स है, आप देख सकते हो। Multi level A G C audio algorithm. दोस्तों यहाँ पर लो नॉइस का है, इसमें देखिए अल्ट्रा लो डिस्टोर्शन और power amplifier overall efficiency is up to 83%। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो एक और चीज़, ये जो Audio ic है 0.6 वाट में काम कर सकता है और, अ, मैक्सिमम 1.2 वाट में यानी कि 2 वाट दे सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जितना सारा फीचर्स है यहाँ पर लिखा गया है। तो यहाँ पर आप देखिए इस Audio ic यानी कि K318 ic का डिस्क्रिप्शन है, इसमें क्या क्या नहीं है, क्या है, के चार्ज पंप टेक्नोलॉजी है, इफिशियंसी सीरीज 93% क्यों लगाया गया है इसके बारे में भी लिखा हुआ है यहाँ पर। और आप देख सकते हो यहाँ पर प्रोटेक्शन भी है, ओवर टेम्परेचर प्रोटेक्शन है, शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन है और यहाँ पर देख सकते हो करंट लिमिट प्रोटेक्शन भी है इसमें। तो एप्लीकेशन डायग्राम देखिए कुछ इस तरीके का है दोस्तों। तो दोस्तों ये इस डायग्राम के थ्रू कोई भी कंपनी फ़ोन में अगर इस आईसी को यूज़ में लेता है तो उसको इस डायग्राम के थ्रू मॉडिफाई भी करता है और हो सकता है उस डायग्राम में इसको बनाए। तो यहाँ पर देखिए शटडाउन जो है, ये शटडाउन में सिग्नल कुछ इस तरीके का जाता है और यहाँ पर ये दो मोड पे काम कर सकता है, स्पीकर और रिसीवर, दोनों मोड पे ये काम कर सकता है Audio K318 ic। और यहाँ पर आप देख सकते हो जैसा मैंने बताया P B D D, B O P, I N P, I N N, shutdown, ये सारा पिन यहाँ पर है दोस्तों। और यहाँ पर देखिए pin configuration and top mark, तो यहाँ पर हमारा टॉप व्यू है और यहाँ पर मार्किंग है कि कौन सा क्या है। तो देखिए दोस्तों A one, A two, A three, B three, B four ऐसे करके ये सारा कुछ इसे बॉल काउंट होता है और इन बॉल का पोजीशन देख सकते हो, नाम देख सकते हो क्या है। और यहाँ पर देखिए पिन डिस्क्रिप्शन, तो दोस्तों ये मेन है, इसमें कौन सा पिन का नाम क्या है, काम क्या है, इसमें कुछ बताया गया है।
देखिए ए वन पिन जो है ये I N P है, यानी कि positive audio input terminal. A two I N N negative audio input terminal. और देखिए ए थ्री जो है दोस्तों ये बी डी डी यानी कि पावर सप्लाई का लाइन है। तो यहाँ पर देखिए C two P C one P ये positive side of the external charge pump flying capacitor. और यहाँ पर देखिए हमारा सी वन जो है सी वन एन ये negative side of the external charge pump flying capacitor. और फिर यहाँ पर देखिए C two C four ground है और B O P B B D D boost charge pump output voltage negative audio output terminal. तो ये सब कुछ यहाँ पर है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों फंक्शनल डायग्राम कि आईसी का अंदर क्या क्या है। तो देखिए यहाँ पर K charge pump C one P C one N C two P C two N P B D D इन सभी पिनों के साथ के चार्ज पंप का टेक्नोलॉजी यानी कि इनबिल्ट इसका एक सर्किट है, ये काम करेगा। और इसमें देखिए ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन भी है, करंट लिमिट प्रोटेक्शन भी है। तो यहाँ पर देखिए इसमें जो के चार्ज पंप है, मैंने आपको बताया कि क्यों इसको के चार्ज पंप कहा जाता है, ये क्लास के Audio ic है दोस्तों। तो यहाँ पर और भी देखिए बी डी डी शटडाउन, और इसमें देखिए इसका अंदर ही सब कुछ है। इसका अंदर ही कुछ अलग-अलग इनपुट में अलग-अलग सेक्शन बनाया गया है। क्लास के modulator, ultra low E M I output stage, सब कुछ है यहाँ पर, आप देख सकते हो। Schematic Diagram पे कुछ नहीं मिलेगा, डाटा शीट में सब कुछ मिलेगा उस आईसी के बारे में। तो यहाँ पर भी देखिए सेम एप्लीकेशन डायग्राम दोस्तों, इस एप्लीकेशन डायग्राम से भी आप इस आईसी को किसी भी सर्किट में यूज कर सकते हो, लेकिन ये आईसी ज़्यादातर स्मार्टफोन में देखने को मिलता है दोस्तों। दोस्तों जो मेन मेन चीज़ मैं वही बता रहा हूँ, आप अगर डाटा शीट का पढ़ना चाहेंगे तो आप गूगल पे सर्च कर लेना K318 IC datasheet, यानी कि Audio ic datasheet ऐसे लिख के सर्च कर देना, आपको मिल जाएगा, आप पढ़ के समझ सकते हो। तो यहाँ पर देखिए electrical characteristics parameter test condition, तो इन पे हम अगर देखेंगे तो वोल्टेज के बारे में पता चल जाएगा कि कौन से लाइन पर कितना वोल्टेज आता है। तो देखिए V D D power supply voltage है 3.0 वोल्ट से 5.5 वोल्ट मैक्सिमम इस आईसी को दिया जा सकता है। और shutdown high input voltage, देखिए शटडाउन जो है 1.3 मैक्सिमम, और यहाँ पर देखिए शटडाउन हाई होता है, यानी कि लॉजिक हाई का 1.3 वोल्ट जब इसमें आ जाएगा तो ये लॉजिक हाई हो जाएगा। और लो इनपुट वोल्टेज यानी कि लॉजिक लो 0.35 वोल्टेज जब हो जाएगा तो ये लो और लॉजिक लो हो जाएगा, इस आईसी मतलब ये आईसी बंद हो जाएगा, डिसेबल हो जाएगा। और जैसे ये 1.3 होगा तो ये आईसी मतलब ये आईसी एक्टिव हो जाएगा। तो दोस्तों आपने देखा कि 1.8 वोल्ट इस लाइन में देने पर ये आईसी एक्टिव होता है, लेकिन असल में 1.3 वोल्ट देने से भी ये एक्टिव हो जाता है। और फिर हमारा यहाँ पर देखिए output offset voltage, shutdown current, ये सब कुछ लिखा है। तो हम के चार्ज पंप को देखते हैं। देखिए P B D D output voltage 3.0 volt to 4 volt, और यहाँ पर देखिए 4 वोल्ट और मैक्सिमम 6.05 वोल्ट। तो दोस्तों यहाँ पर इसमें देखिए सॉफ्ट स्टार्ट टाइम और charge pump efficiency, charge pump frequency, यहाँ पर फ्रीक्वेंसी से ये वोल्टेज बनता है बूस्ट वोल्टेज। और current limit when PVDD short to ground, कितना मिली एम्पियर शॉर्ट होने पर तो इसमें शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन एक्टिव हो जाएगा और कितना मिली एम्पियर में जाने पर भी ये शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन एक्टिवेट नहीं होगा, इसमें सब कुछ लिखा है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बहुत सारा लाइन है, अगर मैं ऐसे सब कुछ बताना चाहूँगा तो बहुत लंबा हो जाएगा वीडियो। तो मैं यहाँ पर मेन मेन चीज़ आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। और यहाँ पर देखिए इनके सभी के बारे में यहाँ पर लिखा है के चार्ज पंप क्या है, हाई एफिशिएंसी क्या है, इनका कैलकुलेटिंग भी दिया गया है, कितना कैलकुलेटिंग से कितना क्या होता है, सब कुछ है। और यहाँ पर देखिए के चार्ज पंप स्ट्रक्चर की के चार्ज पंप कैसा होता है, आईसी के अंदर कैसा काम करता है, यानी कि ये बूस्ट वोल्टेज कैसे बनता है, तो ये भी काम करता है। देखिए दोस्तों कैपेसिटर जो होता है, इस कैपेसिटर में एक वोल्टेज स्टोर करने की क्षमता होती है। तो दोस्तों कैपेसिटर में क्या होता है कि वोल्टेज को कुछ टाइम के लिए स्टोर करके रखता है, फिर उसको डिस्चार्ज करता है, फिर उसको चार्ज करता है, यानी कि दो कैपेसिटर के थ्रू इनमें बूस्ट वोल्टेज बनाया जाता है और उस बूस्ट वोल्टेज PVDD capacitor में फिल्टर होता है। तो ये दोनों कैपेसिटर से ही इन बूस्ट वोल्टेज को बनाया जाता है। तो दोस्तों इनको चार्ज मतलब off on off on off on ऐसा करने के लिए इसमें आईसी के अंदर ही इनबिल्ट इस तरह स्ट्रक्चर होता है। तो इनमें आप पढ़ सकते हो और पढ़ के समझ सकते हो कि कौन सा कैसा क्या कैसे कब काम करता है। और यहाँ पर देखिए ये ऐसा काम करने के बाद डिस्चार्ज होता है। देखिए डिस्चार्जिंग फेस, तो डिस्चार्ज होने के बाद यहाँ पर PVDD में वोल्टेज जाता है। तो दोस्तों ये बहुत ही कम मिली सेकेंड में स्विचिंग होता है, बहुत ही फास्टली स्विचिंग होता है और बूस्ट वोल्टेज बनता है। लेकिन इस बूस्ट वोल्टेज में आपको एम्पियर बहुत ही कम देखने को मिलेगी। तो दोस्तों इसमें बहुत सारा बहुत लाइन है, आप देख सकते हो बहुत कुछ है यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए आईसी का साइड व्यू और टॉप व्यू, बॉटम व्यू और देखिए लैंड पैटर्न सब कुछ है कि आईसी में कैसा कब क्या बॉल बनना चाहिए, कितना बॉल बनना चाहिए और बॉल का साइज क्या होना चाहिए, सब कुछ इसमें लिखा है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको audio K318 IC के बारे में पता चल गया होगा। डाटा शीट भी मैंने दिखा दिया और आप चाहो तो इसको डाउनलोड करके पढ़ के और भी अच्छे से समझ सकते हो। और मैंने Codec ic के बारे में भी बता दिया। इन फ्यूचर Codec ic के बारे में और भी वीडियो आएगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे किसी और एक दमदार वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।